पाकिस्तान और बांगलादीश की बीच खेली जा रही T20 सीरीज के दूसरे मुकाबले की एक घटना ने ट्वीटर पर हल्ला मचा दिया दरसल धाका में खेले गए दूसरे T20 मुकाबले में पाकिस्तानी गेंद बार शाहिन अफ्रिदी ने एक ऐसा थ्रो मारा जिसकी चलते हैं बांगलादेश पर लिवास अफीफ हुसान पुरी तरह करहा उठे जब अफीफ क्रीस के अंदर थे और थ्रो की कोई जरूरत भी नहीं थी मैच की पहली इनिंग के तीसरे ओबर में ये घटना घटी शाहिन ने गेंद फिकी और अफीफ ने उससे बॉल को डिफेंड किया गेंद जैसे ही शाहिन के पास पहुची उन्हें फॉरण उसे सीधे अफीफ की ओर थ्रो कर दिया गेंद लगते ही अफीफ गिर गए और दर्द से तड़पने लगे उन्हें लगड़ा कर चलते हुए भी देखा गया सोशल मीडिय यूजर्स शाहिन के इस हरकत पर उन्हें ट्रोल कर रहे हैं यूजर्स का कहना है शाहिन ने जानबुच कर ये गेंद बारे दरसल हुआ कुछ यूधा कि शाहिन की इससे पहले वाली गेंद पर अफीफ ने जोरदार सिक्स चर दिया शाहिन इस छक्के को पचा नहीं पाया और अखली गेंद जब उनके हाथ आए तो उन्हें गुस्से में उसे अफीफ की तरफ दे मारा हाला कि बाद में कप्तान बाबर आजम और अफ्रीदी ने खुद भी उनका हालचाल पूछा कुछ देर में वे ठीक हुए और फिर बले बाजी करने लगे वेल इस खबर पर आपका क्या साइध है कमेंट करकर अपनी राय ज़रूर पताईएगा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें क्रिकेट जगत से जुड़ी अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीचे